हेलो दोस्तों, डे नंबर 27 100 DAY SERIES चल रही है। इस वीडियो में मनी, मैक्रो ECONOMICS का मनी चैप्टर स्टार्ट करेंगे। दो ही वीडियो होंगे मनी से रिलेटेड। पहला वीडियो संदीप गर्ग से रिलेटेड होगा, दूसरा वीडियो वीक्योरी से रिलेटेड कुछ टॉपिक्स होंगे जो छूट जाएँगे। सबसे पहले चालू करते हैं। देखो इस वीडियो में मैं आपको बार्टर एक्सचेंज की problems, limitation of barter exchange, functions of money, ये सारी चीजें नहीं समझाने वाला, वो ऑलरेडी आप डिस्कस कर चुके हैं। मैंने उसका एक सेपरेट वीडियो डाल भी दिया है जो वन शॉट में है, वो एक्सप्लेनेशन पार्ट वहां पे है। कुछ ऐसे टॉपिक्स जो बुक में है लेकिन डिस्कस नहीं किए या भूल सकते हैं अपन पढ़ने, पढ़ते समय। तो definition, money is anything which is generally accepted as a medium of exchange. कोई भी ऐसी चीज जो मीडियम ऑफ एक्सचेंज के फॉर्म में जनरली एक्सेप्टेड है। अब ध्यान से समझना, आपको लगेगा कि सिर्फ गुड्स एंड सर्विसेज भी है क्या। पहली बात तो वहां मनी स्टार्ट हुआ है, तो money which is generally accepted as a medium of exchange. तो मनी में क्या किया गया, coins, plastic card, e card, digital cash, digital money, e wallets, ये सारी चीजें जो मीडियम ऑफ एक्सचेंज के फॉर्म में जनरली एक्सेप्टेड है। फिर क्या लिखा है, जो जिसके जिसमें फीचर है measure of value, store of value and means for standard of deferred payment. अब ध्यान से समझो, स्टैंडर्ड ऑफ डेफर्ड पेमेंट मतलब जब कोई भी मनी या जब कोई भी इंसान किसी भी कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करने के लिए या इन्वेस्टमेंट करने के लिए बैंक से मनी बोरो करता है, तो ऑब्वियस सी बात है बोरोड मनी आप धीरे-धीरे करके एक पॉइंट ऑफ टाइम पर धीरे-धीरे करके डेफर्ड वे में या पार्ट में पेमेंट करेंगे, तो ये हो गया standard of deferred payment. Measure of value मतलब यूनिट ऑफ अकाउंट। किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज को मनी के फॉर्म में एक्सप्रेस किया जा सकता है आफ्टर इवोल्यूशन ऑफ मनी। फिर उसके बाद क्या लिखा है, स्टोर ऑफ वैल्यू। हम गुड्स को तो स्टोर नहीं कर सकते थे लेकिन मनी को स्टोर कर सकते। तो ये सारे फीचर जिस भी यूनिट में होंगे वो मनी है। आगे चलते हैं, लीगल डेफिनेशन ऑफ मनी। देखो कितनी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। Money is what the law says is money. क्या बात है, कितनी मेहनत की होगी इस मनी की डेफिनेशन को लिखने के लिए। जितनी आप पढ़ाई में मेहनत कर रहे हैं उतने इन्होंने डेफिनेशन लिखने में मनी। सॉरी दोस्तों, टेंशन नहीं लेना, रात को बीटी मिल जाएगी। Money is what the law says money. वाह क्या बात है, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन। अब मनी ऑफ टू काइंड्स, सबसे पहला क्या लिखा है देखो, लीगल टेंडर, और इस तरफ क्या लिखा रहेगा, non legal tender. Legal tender मतलब क्या, ध्यान से समझो, money which can be legally used to make payment of debts और अदर ऑब्लिगेशन। किसी, थोड़ा सा ग्लिच यहां पर आया, हां, तो किसी भी टाइप के ऑब्लिगेशन, किसी भी टाइप के ऑब्लिगेशन को पे करने के लिए जब आप कोई भी मनी यूज कर रहे हो तो वो लीगली अलाउ है, which can be legally used to make payment of. आप गांजा यूज नहीं कर सकते पेमेंट करने के लिए, ठीक है, आप uh, दारू यूज नहीं कर सकते पेमेंट करने के लिए, आपको ऐसी चीज यूज करनी पड़ेगी जो लीगली अलाउ है। आगे चलते हैं, तो लीगल टेंडर भी दो टाइप के होते हैं। सबसे पहला है दोस्तों लिमिटेड लीगल टेंडर और दूसरा है अनलिमिटेड लीगल टेंडर। अब ध्यान से सुनना, ध्यान से, in India coins are limited legal tender as per coinage act 2001 है कि 2011 है, दोस्तों कमेंट करके बताओ। 2011 में बना है ये एक्ट कि 2001 में बना है? अब लिमिटेड मतलब सर आप 1000 से ज्यादा का कोई भी ऑब्लिगेशन, 1000 से ज्यादा का कोई भी पेमेंट आप कॉइन से यूज नहीं कर सकते या कॉइन में पे नहीं कर सकते। कब तक का? 1000 तक का। इसका मतलब 1000 से पहले तक का कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं, इसलिए इसको क्या बोल रहे हैं? लिमिटेड। तो 1000 से कम कैश, अ, आप पेमेंट कर सकते हो कॉइन में, 1000 से ज्यादा आप कॉइन में नहीं कर सकते, अनलेस एंड अनटिल सामने वाला रिसीव कर ले, एक्सेप्ट कर ले। लेकिन उसके पास एक लॉ की लैंग्वेज है कॉइनेज एक्ट 2001 के हिसाब से या 2011 के हिसाब से, वो आप कमेंट में बताना कि वो आपको डिनाई कर सकता है कि नहीं 1000 से ज्यादा है मैं कॉइन में एक्सेप्ट नहीं करूंगा। लेकिन अनलिमिटेड लीगल टेंडर है which can be, which can be paid in discharge of a debt और एनी अमाउंट, एनी अमाउंट आप करेंसी को किसी भी अमाउंट में 1000 से कम हो या 1000 से ज्यादा हो, एनी अमाउंट लिखा है, आप किसे यूज कर सकते हैं दोस्तों? In India paper notes are called as unlimited legal tender. तो इसमें कोई टेंशन नहीं, इसमें कोई लिमिटेशन लगा नहीं है। दूसरा पार्ट डिस्कस करते हैं, non legal tender. Non legal tender मतलब cheques, bank drafts, bills of exchange do not have legal backing. Legal backing मतलब देखो, लीगल बैकिंग तब है जब एक्ट के हिसाब से उसको मनी का फॉर्म दिया गया है, गवर्नमेंट ने उसे छापा है, आरबीआई की बैकिंग लगी है उसके पीछे, आरबीआई का फाउंडेशन बेस बना है कि हाँ हमने, हमने ये इशू किया है करेंसी, हमने छापा है। लेकिन ये जो चेक्स है ये गवर्नमेंट नहीं, ये प्रा-, प्राइवेट बैंक्स छापती। बैंक ड्राफ्ट ये गव-, अ, बैंक्स की फैसिलिटी है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज ये बैंक की फैसिलिटी है, गवर्नमेंट ने इशू नहीं किया है। तो इसीलिए their acceptance is totally optional. Optional मतलब आप पेमेंट करने के लिए चेक भी इशू कर सकते हो, पेमेंट करने के लिए कैश भी इशू कर सकते हो। और अगर किसी को चेक के फॉर्म में पेमेंट रिसीव नहीं करना है तो ये उसके पास ऑप्शन है, वो बोल सकता है नहीं मुझे चेक नहीं मुझे कैश चाहिए, ये बोल सकता है। क्यों? क्योंकि इसे ऑप्शनल मनी भी बोलते हैं। आगे चलते हैं बैंक मनी। देखो ये दोनों पार्ट के अलावा है, दोनों पार्ट के अलावा है, ध्यान से समझना। Bank money refers to demand deposits, demand deposits created by commercial banks. इसे नॉन लीगल टेंडर मनी भी बोलते हैं क्योंकि ये बैंक फैसिलिटी दे रही है, ये बैंक ने क्रिएट किया है, गवर्नमेंट ने नहीं, ये कमर्शियल बैंक ने क्रिएट किया है। आगे चलते हैं अगले पार्ट में। अगला पार्ट है मनी सप्लाई। ये चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है।
It refers to total volume of money held by public at a particular point of time. तो पहली बात ध्यान रखते हैं, इस, इस लैंग्वेज की वजह से ये कौन सा कंसेप्ट हो जाएगा दोस्तों? स्टॉक। क्यों हो गया? क्योंकि क्या लिखा है? पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम। लेकिन सर यहां पब्लिक का मतलब क्या है? पब्लिक का मतलब यहां पर है मनी यूजिंग सेक्टर। यहां पर पब्लिक का मतलब क्या है? मनी यूजिंग सेक्टर। और मनी यूजिंग सेक्टर में कौन कौन आएगा दोस्तों? दो लोग आएंगे, एक आएगा हाउस होल्ड और एक आएगा फर्म। लेकिन यहां पर, यहां पर मनी प्रोड्यूसर या मनी सप्लायर नहीं आने वाले। कौन नहीं आने वाले? मनी सप्लायर या मनी प्रोड्यूसर। मतलब कौन नहीं आएंगे? कमर्शियल बैंक, आरबीआई या फिर आप बोलो एक तरीके से गवर्नमेंट। ये लोग बीच में नहीं आने वाले क्योंकि ये लोग मनी सप्लायर है, ना कि money using sector. Components of money supply. तो सर मनी सप्लाई में आएगा क्या? यहां लिखा है it refers to total volume of money held by public. तो ये मनी हेल्ड बाय मतलब पब्लिक उसको पैसे को रखेगी कैसे, हेल्ड कैसे करेगी, क्या करेगी? हेल्ड। तो कंपोनेंट ऑफ मनी सप्लाई में सबसे पहला है, देखो पब्लिक के पास है currency and coins with the public. इसमें क्या क्या रहा है? Paper notes, wow, paper and notes, क्या बात है सर, क्या बात है। Paper notes and coins, paper notes and coins, fiat money और legal tender money. Paper notes, paper notes और, अ, कॉइन्स, ये दोनों ही फिएट मनी है और लीगल मनी है। क्यों? ध्यान से समझना, क्योंकि पेपर नोट्स और कॉइन्स दोनों ही issued by, issued by government. Behalf किसका था, किसने किया था? आरबीआई। और ये ऑर्डर दिया है गवर्नमेंट ने कि हां उसमें जो करेंसी और कॉइन्स है ना, आप उसे किसी भी ऑब्लिगेशन के लिए लीगली यूज कर सकते हो। इसलिए ये क्या हो जाएगा दोस्तों? Fiat money. तो फिएट मनी मतलब क्या होता है? ऐसी मनी जो आपने गवर्नमेंट ने जो इशू किया है या गवर्नमेंट द्वारा लीगली एक्सेप्टेबल है for the obligation. Demand deposit with bank which can be encashed by issuing checks at any time. जिस भी, जिस भी इंसान, जो भी अकाउंट होल्डर का जिस भी बैंक में अकाउंट है, वो अपने द्वारा जो पैसे जमा किए हैं वो कभी भी इनकैश करवा सकता है चेक देके। इसलिए इसका नाम है डिमांड डिपॉजिट। जो मैंने डिपॉजिट किया है वो मैं कभी भी चेक इशू करके डिमांड कर सकता हूं, तो मुझे आपको देने पड़ेंगे। Only net demand deposits are included. मतलब तो सर नेट मतलब ग्रॉस भी है क्या? ग्रॉस डिमांड डिपॉजिट में से हम माइनस कर देंगे इंटर बैंक डिपॉजिट्स। किसको माइनस कर देंगे? Inter bank deposit. और इंटर बैंक डिपॉजिट के बाद जो बचेगा वो बचेगा नेट डिमांड डिपॉजिट। सर ऐसा क्यों, ऐसा क्यों हमने ये फॉर्मूला क्यों यूज किया? ग्रॉस डिमांड डिपॉजिट क्यों नहीं लिया? ध्यान से समझो दोस्तों, यहां पर जो इंटर बैंक डिपॉजिट है वो बैंक्स के बीच के पैसे के ट्रांसफर की बात हो रही है। कभी-कभी क्या होता है कि हाई वॉल्यूम ऑफ कैश आ जाने की वजह से, अ, अ, स्टोरेज, अ, उतना नहीं होने की वजह से एक बैंक अपने एक्सेस मनी को या एक्सेस सरप्लस को किसी दूसरी बैंक को दे देता है कि आप रख लो 10 दिन के लिए। तो ये तो इंटर बैंक मनी ट्रांसफर है और ये तो पब्लिक का ही पैसा है और पब्लिक का पैसा तो हम ऑलरेडी ले चुके हैं, तो इसलिए इंटर बैंक डिपॉजिट को हम माइनस करते हैं और सिर्फ किसको लेते हैं, नॉन डिमांड डिपॉजिट को। Term deposits are not included. क्यों नहीं भैया? टर्म डिपॉजिट इसलिए नहीं लेते क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ये कभी भी चेक इशू करके इसे इनकैश्ड नहीं किया जा सकता। क्या इशू करके? चेक इशू करके इसे इनकैश नहीं किया जा सकता। ये सिर्फ आपको मिलेगा आफ्टर मैच्योरिटी, आफ्टर मैच्योरिटी। इसका मतलब डिमांड डिपॉजिट के अंदर टर्म डिपॉजिट नहीं आया तो सर कौन सा अकाउंट आएगा? एक आएगा सेविंग अकाउंट और एक आएगा करेंट, क्योंकि ये दोनों ही इसको कभी भी हम ट्रांजैक्शन के लिए यूज कर सकते हैं, इसे कभी भी हम इनकैश कर सकते हैं और कभी भी हम इसे किसी भी टाइप के बैंक के ट्रांजैक्शन या किसी भी ट्रांजैक्शन के लिए एज अ लिक्विड फॉर्म हम यूज कर सकते हैं। इसलिए इसका दूसरा नाम ट्रांजैक्शन मनी भी है। कौन सा? सेविंग अकाउंट और करंट अकाउंट को क्या बोलते हैं? ट्रांजैक्शन मनी, या फिर डिमांड डिपॉजिट को भी हम बोल देते हैं कभी-कभी ट्रांजैक्शन मनी। आगे चलते हैं, मेजर्स ऑफ मनी सप्लाई। तो ये जो पब्लिक के पास मनी है सर, इसको मेजर कैसे करने वाले हैं हम? ये currency with the coin, demand deposit, इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे? ध्यान से समझते हैं। सबसे पहले क्या लिखा है देखो, M1, currency and coins with the public and demand deposit with the commercial bank and other deposit with RBI. Basically हमने क्या किया, जो भी पब्लिक के पास करेंसी एंड कॉइन है उसको लिया, उसके बाद आपका जो पैसा कमर्शियल बैंक के पास रखा है वो भी कौन सा पैसा, सेविंग अकाउंट वाला और करंट अकाउंट वाला, ये दोनों को हमने ऐड किया। और आरबीआई के पास जो अदर डिपॉजिट्स रखा है, अदर डिपॉजिट मतलब नाबार्ड का पैसा या फिर दूसरी फॉरेन इंस्टीट्यूशन का पैसा, ये सारा जो पैसा आरबीआई के पास रखा है आप उसे भी यूज करेंगे for the calculation of money supply या फिर M1 को मेजर करने के लिए। किसको मेजर करने के लिए? M1 को मेजर करने के लिए। संदीप का एक छोटा सा टॉपिक है, what is high powered money. High powered money is money produced by the RBI and the government and it consist of two things. तो आरबीआई ने प्रोड्यूस किया और गवर्नमेंट ने प्रोड्यूस किया है। तो आरबीआई ने प्रोड्यूस किया तो कौन सा करेंसी हेल्ड बाय पब्लिक और cash reserve with the bank, ये दोनों ही, ये दोनों ही पार्ट किसके पार्ट बनेंगे? हाई पावर्ड मनी के। अब ध्यान से समझो तो सर हाई पावर्ड मनी मतलब हुआ क्या? हाई पावर्ड मनी मतलब जो मोस्ट लिक्विड एसेट है, जो most liquid form of asset है, चाहे वो गवर्नमेंट ने क्रिएट किया हो, चाहे आरबीआई ने क्रिएट किया हो, लेकिन पब्लिक का वो पैसा और बैंक का वो पैसा कैश रिजर्व वाला जो मोस्ट लिक्विड फॉर्म में है। तो डिस्कस करते हैं सर, तो मनी और हाई पावर्ड मनी अलग अलग नाम क्यों? सर सीधे मनी क्यों नहीं बोल रहे हैं, क्यों ये हाई पावर्ड मनी और फिर मनी अलग अलग क्यों? देखते हैं। सबसे पहले मनी कंसिस्ट, मनी के बारे में समझते हैं। Money consist of cash currency, demand deposit, while high powered money सिर्फ और सिर्फ करेंसी एंड कैश रिजर्व को ले रहा है। वो किसको नहीं ले रहा दोस्तों? डिमांड डिपॉजिट को नहीं ले रहा। वो सिर्फ किसकी बात कर रहा है? करेंसी एंड कैश रिजर्व। वो बात ही नहीं कर रहा किसकी? डिमांड डिपॉजिट की। तो हाई पावर्ड मनी मतलब जो मोस्ट लिक्विड है, है तो डिमांड डिपॉजिट भी, लेकिन हाई पावर्ड मनी में बात कर रहा है most liquid, that is currency and cash reserve. अब ये कैश रिजर्व कहां से आया? आरबीआई ने बोला है कमर्शियल बैंक को, जब भी आपके पास जितना भी टोटल डिपॉजिट्स आए उसका कुछ फ्रैक्शन आप मुझे as in the form of cash reserve दे दो, तो ये वही कैश रिजर्व है। आगे चलते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट दो hashtags. It means currency held by public is common in both of them. तो करेंसी मनी में भी आता है, हाई पावर्ड मनी में भी करेंसी है, लेकिन the only difference is that money includes demand deposit, whereas high powered money में demand deposit, while high powered money includes सिर्फ कैश रिजर्व। मतलब इन दोनों में कॉमन चीज क्या है? इन दोनों में कॉमन चीज क्या है? करेंसी। इन दोनों में डिफरेंट चीज क्या है कि मनी डिमांड डिपॉजिट को लेता है, जबकि हाई पावर्ड मनी किसको नहीं लेता? डिमांड डिपॉजिट को कंसीडर नहीं करता है। आगे चलते हैं अगले पार्ट में। अगला पार्ट कुछ है ही नहीं, तो यहां पे खत्म करते हैं दोस्तों मनी का पहला टॉपिक। कौन सा डे नंबर, शायद ये 27 है I guess. Day number 28 में वीक्योरी के हिसाब से कुछ मनी के इंपॉर्टेंट डिस्कशन देखेंगे। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और चीजें आसपास देखते रहिए कि आपके आसपास क्या हो रहा है। थैंक यू दोस्तों मच दोस्तों।